चंद्रशेखर आजाद akhilesh yadav को अब सीएम नहीं बनने देंगे, ऐसा लग रहा है। सांसद बनने के बाद चंद्रशेखर भाई का एक अलग ही रूप नजर आ रहा है। कहाँ वो akhilesh yadav कभी बड़े भाई बड़े भाई करते थकते नहीं थे, अब वो उनको लताड़ रहे हैं। असल में मामला ये है, जब चंद्रशेखर आजाद नगीना सीट से खड़े हुए थे तो उनको आखिरी समय तक ये लग रहा था कि वो akhilesh yadav उनके लिए वहां पर एक सीट छोड़ देंगे, लेकिन पंद्रह मार्च को जब चंद्रशेखर आजाद वहां पर साहब कांशीराम का जन्मदिन मना रहे थे, उस दौरान शाम को लगभग पाँच से छह बजे के आसपास akhilesh yadav ने एक ट्वीट करके दुनिया को बताया कि वो चंद्रशेखर आजाद के खिलाफ समाजवादी पार्टी का एक प्रत्याशी उतार रहे हैं। और जब टिकट की घोषणा हुई ना, बाय लक मैं उस समय नगीना में चंद्रशेखर आजाद के साथ में ही था और मैंने वो ट्वीट दिखाकर उनसे सवाल जवाब भी किए थे। समाजवादी पार्टी का ट्वीट आया है और उन्होंने जो है नगीना सीट से, भाई आप सबके साथ दोस्ती निभाते हैं लेकिन आपको धोखा क्यों मिलता है?
कल मैं इस लाइनों को ट्वीट करूंगा जो उन्होंने पहली लाइनें लिखी हैं। जो कमजोर होते हैं वो किस्मत का रोना रोते हैं, जिनको उगना होता है वो पत्थर का सीना चीर कर भी उगते हैं। तो मुझे रोकने के लिए बहुत सारे प्रयास किए जा सकते हैं, लेकिन मुझे उगने से रोका नहीं जा सकता है। पूरे भारत में मैं अकेला ऐसा व्यक्ति हूं जो भारतीय जनता पार्टी से सीना ठोक के लड़ता हूं, जो C B I, E D, income tax, झूठे मुकदमे जेल से नहीं डरता, जिसके पास कुछ होने को नहीं। संघर्ष में मेरे साथ बहुत सारे साथी हैं, हमें अपने संघर्ष पर भरोसा है। मैं इसको राजनीति समझता हूँ, धोखा वोखा नहीं समझता। हर आदमी अपनी पार्टी के हितों को ध्यान में रखकर राजनीति करता है।
इस वीडियो में तो उनने शायरी करके जवाब दे दिया था और जो कहीं ना कहीं सच भी साबित हो गया कि जिसको उगना होता है वो उग ही जाता है, पत्थर का सीना चीर के उगता है। लेकिन ऑफ the camera हमारी काफ़ी बात हुई, उनकी टीम के साथ काफ़ी बात हुई, सबके सब बहुत नाराज़ थे, सबको सबको उम्मीदें थी कि akhilesh yadav जो है उनके सपोर्ट में आएंगे, क्योंकि उससे पहले जयंत चौधरी जो है उनका साथ छोड़ चुके थे। जयंत चौधरी जो है वो बीजेपी में जाके शामिल हो गए थे, जिनकी मदद जो है कुछ टाइम पहले उपचुनाव में चंद्रशेखर आज़ाद ने की थी, जिनकी वजह से उनको एक सीट भी मिली थी जयंत चौधरी को। लेकिन उनके जाने के बाद ये तीन लोगों की जो दोस्ती थी वो दो बचे थे और आखिरी पंद्रह मार्च को वो एक व्यक्ति भी उनका साथ छोड़ के चला जाता है। और उसके बाद चंद्रशेखर आज़ाद ने पूरी ताकत लगा दी थी उस चुनाव को जीतने के लिए, क्योंकि अब ये चुनाव उनके लिए बहुत बड़ा मायने रखता था। सबको पता था अगर ये चुनाव वो नहीं निकाल पाते तो हो सकता है कि वो राजनीतिक करियर में दस से पंद्रह साल पीछे चले जाते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और रिजल्ट आप सबके सामने है कि किस बहुमत से वो जीते हैं। असल में akhilesh yadav चाहते थे कि चंद्रशेखर आजाद जो हैं साइकिल से संसद जाएं। अब आपको भी पता है यार, चंद्रशेखर आजाद पर बुलेट जमती है, साइकिल नहीं।
इसलिए उन्होंने उनकी साइकिल का ऑफर रिजेक्ट किया और अपने दम पे चुनाव लड़कर संसद पहुंच गए हैं। अब संसद पहुंच के वो दहाड़ेंगे तो है ही, अपना सारा गुस्सा जो है वो राहुल गांधी और akhilesh yadav पर ही निकालने वाले हैं। इस वजह से हर दूसरे तीसरे इंटरव्यू में वो इस मामले को उठा रहे हैं। और आपको पता है यूपी में एक सबसे बड़ा दुखद काम किया था akhilesh yadav ने, जो था रिजर्वेशन में जो प्रमोशन मिल रहा था उसको हटा दिया था। एक एग्जाम्पल बताता हूँ, मेरे एक खास मित्र बड़े भाई हैं, उनके ससुर जी थे, वो अकाउंट ऑफिसर थे यूपी सरकार में, लेकिन जब ये akhilesh yadav ने ये पूरा सिस्टम हटाया, ये प्रमोशन से रिजर्वेशन को हटाया, तो उनको वापस से जो है बाबू बना दिया गया। मतलब ठीक है, जिन लोगों को प्रमोशन मिल गया था कम से कम उनको तो छोड़ देते। इसी वजह से उत्तर प्रदेश में लोग बाग बहुत गुस्सा आए और चंद्रशेखर आजाद को ये बात बहुत अच्छे से पता है और इसी वजह से वो बार बार इस मामले को उठा रहे हैं।
जिन्होंने प्रमोशन रिजर्वेशन का बिल फाड़ दिया था, ये वही डी है ना। उन्होंने एडी चोटी का जोड़ लगाया मुझे हराने के लिए, और जो एडी चोटी का जोड़ लगाया उनका आज मुझसे आंखें मिलाने की उनकी हिम्मत नहीं बन पा रही, क्योंकि उनको लगता था कि वो मुझे हरा देंगे। लेकिन नगीना की महान जनता मेरे साथ थी और नगीना की महान जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया।
भारी मिस्टेक हो गया सर, एकदम बलंडर हो गया।
इसी वजह से akhilesh yadav अभी मन में सोच रहे होंगे कि भारी मिस्टेक हो गया। ये क्या गमछा है क्या?
इस गमछे की समय बहुत डिमांड है, जब से चंद्रशेखर भाई सांसद बने हैं, हाँ, तब से डेली गमछे जा रहे हैं।
जीते हैं जब से ओ भाई साहब, ये देखिए, आपको गमछा गमछा चाहिए अगर तो हमारे पास गमछा अवेलेबल है हमारी वेबसाइट में।
बहुत शानदार।
खोल के दिखाना वेबसाइट में। देखिए ये हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप वहाँ पर खरीद सकते हैं।
अंजू भाई ये गमछा बहुत अच्छी क्वालिटी का है क्योंकि ये साउथ से आ रहा है, साउथ में बना रहा है वहाँ पे लोग।
साउथ की साउथ से मंगवा रहे, यहाँ से आदिवासी तेल आ रहा है।
हाँ अपने लोग, बिल्कुल बिल्कुल साउथ से बिल्कुल शायद।
वो तो मैसूर से आ रहा।
और वहीं दूसरी तरफ बहुत सारे मीडिया इंटरव्यूज में वो आकाश आनंद की साइड ले रहे हैं, बहन जी की साइड ले रहे हैं,
सुन रहा था कि मीडिया कह रही है कि भाई बहन जी ने सत्रह सीटों पे वोट अलायंस का नुकसान पहुंचा दिया, अब जबरदस्ती उनसे जोड़ रहे हैं।
नहीं, आपने ये टिप्पणी की थी।
छोड़िए, हम भाइयों में क्यों झगड़ा लगाना चाहते।
नहीं नहीं झगड़ा नहीं।
जहां पर कांग्रेस और ध्रुव राठी ये आरोप लगा रहा है कि अगर
उत्तर प्रदेश में बीजेपी को अस्सी में से सिर्फ तैंतीस सीटें मिली हैं और ये तैंतीस सीटों में से भी सोलह सीटें सिर्फ मायावती की बीएसपी की वजह से मिली हैं। अगर बहुजन समाज पार्टी ने इन सोलह सीटों पर वोट ना काटे होते तो आज उत्तर प्रदेश में बीजेपी का पूरी तरीके से सफाया हो चुका होता।
को ये बात बोलने से पहले दस बार सोचना चाहिए, क्योंकि इसकी बातें लाखों करोड़ों लोग सुनते हैं। हमारा देश जो है एक लोकतांत्रिक देश है और वहां पर कोई भी अपने हिसाब से चुनाव लड़ सकता है। मैं चाहूँ तो मैं भी निर्दलीय खड़ा हो सकता हूँ और आप अपना हार का ठीकरा किसी और पे फोड़ो, ये अच्छी बात नहीं है। कहाँ जा रहे हो?
गाड़ी खड़ी है भाई।
अच्छा वैसे नहीं जाते मेरे साथ है। <laughs> ये गाड़ी लेके आता है अपनी, ये भी गाड़ी लेके आता है, आज कोई नहीं लाया। मुझे तो शक है, पता है क्या, कि दो हज़ार सत्ताईस की प्लानिंग चल रही है और कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आजाद और मायावती जी साथ में मिले हुए हैं, क्योंकि आप खुद सोचो ना, नगीना की सीट पर जहां सपा के कैंडिडेट को लाखों वोट मिले, भाजपा के कैंडिडेट को लाखों वोट मिले, वहीं पर बहन जी ने अपने दमदार प्रत्याशी को हटाकर एक दूसरा प्रत्याशी लेके आए जो मुश्किल से दस पंद्रह हजार जो है पंद्रह सोलह हजार के आसपास वोट आए थे।
ऐसी थे, हाँ, नाम मात्र के बराबर।
सोचिए, जहां पर बसपा का गढ़ था, बसपा की सीट थी, जहां पिछली बार बहुत अच्छे वोटों से जीता था, वहीं इस बार क्या हुआ ऐसा? मुझे शक है भाई साहब, बहन जी और चंद्रशेखर भाई आपस में मिले हुए हैं। दो हज़ार सत्ताईस में देख लेना, इस वीडियो को सेव करके रख लो, हो सकता है सच ही निकल जाए। ऐसा मुंह क्यों लाल है, क्या हो गया लाला? ले मेरी पॉली समझ रखा तूने। पहले मैंने ये ट्वीट किया था कि अब चंद्रशेखर आजाद जो है अब संसद में पहुंच चुके हैं और सबसे पहले किस मुद्दे को उठाना चाहिए, और वहां पर बहुत सारे लोग यही कमेंट कर रहे हैं कि प्रमोशन में रिजर्वेशन वाला मुद्दा उठाना चाहिए। और अगर ऐसा हुआ तो मुझे ऐसा लगता है कि akhilesh yadav जो हैं सीएम बनने का जो प्लानिंग उनने बना रखा है उसमें उनको भारी नुकसान होगा। मैं चंद्रशेखर भाई से ना बहुत सालों से मिलता आया हूँ और जब भी मेरी मुलाकात होती है तो हम खास तरह के वीडियोस भी बनाते आए हैं, और उन वीडियोस में अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं एक सवाल हमेशा कॉमन रहा है कि आप कब जो है अपने बाकी के बहुजन लीडर्स के साथ मिलकर काम करोगे, एक मंच पे लाने का काम करोगे। लेकिन वो ये जो चुनाव आने वाले हैं आप किसको सपोर्ट करने वाले हैं? बहन जी को सपोर्ट करेंगे, बामसेफ को सपोर्ट करेंगे, प्रकाश अंबेडकर जी को सपोर्ट करेंगे, किसको करेंगे? सब यही बोल
मेरे लिए तो सारे बहुजन नेता एक हैं। मुझे, मैं राजनीति नहीं कर रहा हूँ, मेरा पूरा पूरा प्रयास ये था कि सारे बहुजन नेताओं को एकजुट कर लिया जाए, लेकिन वो अपने ईगो फैक्टर में, अपने राजनीतिक वर्चस्व के लिए नहीं एक हो रहे, तो ये उनकी गलती है। अब मैं किसी व्यक्ति का नाम नहीं लेता हूँ, मैं बहुजन समाज को शासन में चाहता हूँ और बहुजन समाज के साथ ही खड़ा रहना चाहता हूँ।
चीज़ें हो नहीं पा रही हैं। एक बार चंद्रशेखर आज़ाद ने एक लेटर भी लिखा था बहन जी के लिए, बट वहाँ से कोई रिप्लाई नहीं आया। और एक बार बहन जी ने भी एक बातों बातों में कहा था कि पहले आकर जो है हमारी मेंबरशिप लो और हमारे साथ काम करो। ये लड़ाई पता नहीं कब तक चलेगी, लेकिन अब मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि आप सब लोगों को ये डिमांड करनी चाहिए कि अब आपस में नहीं लड़ना है। जहां एक तरफ एक्सपीरियंस से भरी हुई बहन जी हैं, वहीं दूसरी तरफ जोशीले चंद्रशेखर आज़ाद हैं। अगर ये लोग मिल जाते हैं, सोचिए क्या ही बवाल होगा। और वो देखने के लिए तो मैं तरस रहा हूँ, मेरी आंखें तरस रही हैं। आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में कमेंट करके बताओ, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो इस तरह के वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं कल, बाय, कीप सपोर्टिंग।